हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों, भारत में कई जगह हैं जो रहस्यों से भरी हुई हैं और उनमें कुछ जगहें तो ऐसी हैं जिनके बारे में बहुत कम लोग ही जानते हैं। ऐसी ही एक जगह तमिलनाडु के पूर्वी तट पर रामेश्वरम द्वीप के किनारे पर स्थित है। ये ऐसी जगह है जिसे भारत का अंतिम छोर भी कहा जाता है और यहीं पर एक ऐसी सड़क है जिसे भारत की आखिरी सड़क कहा जाता है। ये वो जगह है जहाँ से श्रीलंका साफ-साफ दिखाई देता है, लेकिन आज यह जगह बिल्कुल वीरान हो गई है और रहस्यों से भरी हुई है। तो आइए जानते हैं इसी सड़क से जुड़े कुछ रहस्य। दोस्तों, इस जगह का नाम है धनुषकोडी, जो कि एक गांव है। धनुषकोडी भारत और श्रीलंका के बीच एकमात्र ऐसी स्थलीय सीमा है जो पाक जल संधि में बालू के टीले पर मौजूद है। इसकी लंबाई लगभग 50 गज है और इसी वजह से इस जगह को दुनिया के लघुतम स्थानों में से एक माना जाता है। दोस्तों, इस गांव को बेहद ही रहस्यमय माना जाता है। कई लोग तो इसे भूतहा भी मानते हैं। वैसे तो दिन के समय यहाँ लोग घूमने के लिए आते रहते हैं, लेकिन रात होने से पहले उन्हें वापस भेज दिया जाता है। यहाँ रात के वक्त रुकना या घूमना बिल्कुल मना है। यहाँ से रामेश्वरम की दूरी लगभग 15 किलोमीटर है और पूरा इलाका सुनसान है। जाहिर है ऐसे में किसी को भी डर लग सकता है। वैसे दोस्तों, ऐसा नहीं है कि यह गांव हमेशा से सुनसान रहा है। यहाँ पहले लोग रहते थे। उस समय धनुषकोडी में रेलवे स्टेशन से लेकर अस्पताल, चर्च, होटल और पोस्ट ऑफिस सब थे, लेकिन साल उन्नीस में आए भयानक चक्रवात में सब कुछ खत्म हो गया। कहते हैं कि इस चक्रवात की वजह से सौ से अधिक यात्रियों के साथ एक रेलगाड़ी समुद्र में डूब गई थी। इसके बाद से ही यह इलाका वीरान हो गया। अब दोस्तों, ऐसा भी माना जाता है कि धनुषकोडी ही वो जगह है जहां से समुद्र के ऊपर राम सेतु का निर्माण शुरू किया गया था। मान्यता है कि इसी जगह से भगवान राम ने हनुमान को एक पुल का निर्माण करने का आदेश दिया था, जिस पर से होकर वानर सेना रावण की लंका नगरी में प्रवेश कर सके। इस गांव में लगभग राम से जुड़े कई मंदिर हैं। ऐसी मान्यता है कि विभीषण के कहने पर भगवान राम ने अपने धनुष के एक सिरे से सेतु पुल को तोड़ दिया था। इसी वजह से इसका नाम धनुषकोडी पड़ गया। दोस्तों, इस गांव से एक ऐतिहासिक घटना भी जुड़ी हुई है। दरअसल वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में स्वामी विवेकानंद जब अमेरिका में आयोजित धर्म संसद में भाग लेने गए थे, उसके बाद लौटने पर उन्होंने भारत में सबसे पहले धनुषकोडी में ही अपना कदम रखा था। वह श्रीलंका के कोलंबो से होकर यहाँ पहुँचे थे। तो दोस्तों, आपको ये जानकारी कैसी लगी नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना और इसी तरीके की और जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। ठीक है दोस्तों, तो आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में।